Hello everyone, welcome to my channel Deepak Diya Khanna vlogs. तो आज हम लोग ना फाइनली हॉस्पिटल पहुंच गए हैं भाभी को लेके। आज तीस अप्रैल है, डॉक्टर ने आज की डेट दी थी। मैंने कल के ब्लॉग में भी आपको थोड़ा सा बताया था इस बारे में। भाभी का कोविड का टेस्ट हो गया, वो रिपोर्ट लेकर हम हॉस्पिटल आ गए और बस नाइन मंथ पूरे हो चुके थे। थोड़ा सा एक हफ़्ता ज़्यादा ही हो गया एक्स्ट्रा, तो आना भी बहुत ज़रूरी था। बस हम कोविड की रिपोर्ट का इंतज़ार कर रहे थे, वरना हम शायद दो तीन दिन पहले ही आ जाते। तो अभी जो है भाभी के कुछ टेस्ट वगैरह होंगे, होते हैं ना, ब्लड टेस्ट होता है और ब्लड प्रेशर वगैरह चेक होता है, तो बस वो होंगे पहले। फिर उसके बाद देखो जैसे जैसे डॉक्टर बताएगी वैसे वैसे हम लोग करते जाएंगे। काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा है, एक्साइटेड भी बहुत ज़्यादा हैं और डर भी बहुत लग रहा है। लेकिन भाभी जो है ना बड़ी हिम्मत से काम ले रही हैं, बिल्कुल भी नहीं डर रही हैं। होता है ना कि सामने वाले को देख के हम लोग खुद डरते हैं और स्पेशली जो मम्मी बनने वाली होती है उसको देख के डर लगता है हम लोगों को, क्योंकि पहला बेबी है और बस इस टाइम बेबी के पापा भी साथ में नहीं है, तो और ज़्यादा ज़िम्मेदारी सी बड़ी हुई सी महसूस होती है। बड़ी मम्मी भी बहुत टेंशन में थी, मम्मी भी बहुत टेंशन में थी, लेकिन भाभी ने जो हमारी बहुत बहुत हिम्मत दिखाई है और बहुत अच्छे से जो है सब कुछ हैंडल किया। तो अभी ब्लड प्रेशर चेक हो रहा है, उसके बाद जो है भाभी के जो बेबी है उसकी धड़कन चेक करेंगे, अंदर ले जाके ना रूम में लिटा के चेक वगैरह करेंगे। तो वो जो धड़कन थी वो भी मैंने भी सुनी थी बेबी की, जो भाभी को अंदर ले गए थे, और इतना अच्छा मतलब महसूस हो रहा था, अपना टाइम याद आ गया था जब दिया होने वाली थी और इस तरीके के चेकअप वगैरह होते थे। मेरा भी सेम ऐसे ही कुछ हुआ था, मेरे को भी डेट मिली थी ये कि इस दिन तुमको आना है। मुझे भी पेन वगैरह कुछ भी नहीं हुए थे, बस मेरे को आना पड़ा था। लेकिन हाँ, मेरी नॉर्मल डिलीवरी हुई थी, भाभी के ऑपरेशन हुआ है। तो यहाँ पर जो है शैंकी भी अंदर आ चुका है। कुछ फॉर्मेलिटीज़ वगैरह होती है जो कि करनी पड़ती है, साइन वगैरह होते हैं और पेमेंट वगैरह जो भी होती है, तो साथ में जो आते हैं वो लोग करते हैं। और अभी यहाँ पर भाभी का एक हो रहा है ब्लड टेस्ट, अभी ब्लड प्रेशर चेक हुआ, फिर उसके बाद जो है धड़कन चेक हुई, अभी ये लास्ट में जो है ब्लड टेस्ट जो है चेक हो रहा है। और मन्नी यहाँ पर साइड में बैठा है। बाहर के भी बहुत सारे काम थे, दवाइयाँ लेकर आना, इधर जाना उधर जाना, और पूरी मार्केट वगैरह सब बंद थी, तो इधर से उधर जाके इन लोगों ने बहुत अच्छे से बाहर का काम सारा हैंडल करा दोनों ने मिलके। और मम्मी बैठी हैं, बड़ी मम्मी बैठी हैं। बड़ी मम्मी की थोड़ी सी तबीयत लो थी, बहुत मतलब बहुत बैठा भी नहीं जा रहा था उनसे, बस फिर भी वो किसी तरीके से मैनेज कर रही थी। और यहाँ पर ना मैं लेबर रूम में देखने के लिए आई थी, और ये वो लेबर रूम है जहाँ पर दिया हुई थी। तो बहुत सारी चीज़ें मतलब इस हॉस्पिटल में आके याद आ जाती है सब कुछ, मतलब वही चीज़ है, थोड़ा सा चेंज हुआ है हॉस्पिटल, थोड़ा सा मॉडल चेंज हुआ है हॉस्पिटल का, बाकी रूम वगैरह सब वही है। तो ये दिया जहाँ पर हुई थी ये वो लेबर रूम है, मेरी नॉर्मल डिलीवरी थी, मैं बता रही हूँ आपको ना। और यहाँ पर साइड में एक रूम है, वो भी मैं आपको दिखाती हूँ।
ये वाला रूम जैसे बेबी होता है ना तो उसको इसी रूम में जो है मतलब वॉश वगैरह करते हैं, कपड़े वगैरह पहनाते हैं, हीटर वगैरह सब कुछ यहीं पर लगा होता है इस रूम में। तो चलो मैं दिखाती हूँ वो वाला रूम भी, बिल्कुल मतलब पीछे ही होता है ये, इस वाले बेड के, ये देखो ये रहा। तो यहाँ पर ना बहुत सारी यादें हैं, मेरी देवरानी के बेबी हुआ था तब भी मैं यहीं पर आई थी और उसके बाद खुद के हुआ तब भी यहीं पर, अब जो है तीसरी बार मैं यहाँ पर आई हूँ। और ये रूम है और रूम भी वही वाला है सेम जो कि मुझे मिला था दिया के टाइम पर। यहीं पर मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं, याद है मुझे। तो ये रूम है, रूम बहुत ही साफ़ सुथरा था और सारी मतलब सिक्योरिटी, साफ़ सफाई सब कुछ देखी हम लोगों ने। कोई मतलब दूर दूर तक अगल बगल में कोई भी रूम नहीं था। जनरल वार्ड भी लेने को वो लोग बोल रहे थे, बट हमने प्राइवेट ही लिया रूम। और बाथरूम वगैरह भी पूरा मतलब चेक वगैरह हम लोगों ने कर लिया था और सैनिटाइज भी खुद से कर ली थी एक एक चीज़ जो है ना वहाँ पर पहले से ऑलरेडी थी सारी चीज़ साफ़ सुथरी, बट हमने फिर भी ना अपनी तसल्ली के लिए सैनिटाइज़ कर लिया था। तो अभी इस बेड पे ना भाभी बैठेंगी या फिर हम लोग भी बैठ सकते हैं, तो इसको मैं सबसे पहले सैनिटाइज़ कर लेती हूँ। मैंने वो जो बेंच वगैरह बिछी हुई है, एक चेयर है और वो जो बेड है ना अभी दिखाया था स्टार्टिंग में, उसको भी मैंने सैनिटाइज़ कर लिया है। अभी इस वाले बेड को सैनिटाइज़ कर लेती हूँ। देखो ये चीज़ें आजकल बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गई है, साफ़ सुथरा नज़र आता है लेकिन बस वही है ना, तसल्ली अपने मन की कर लेनी चाहिए। तो यहाँ पर मैं अपने मन की तसल्ली कर रही हूँ, सैनिटाइज़ कर रही हूँ सारी चीज़ें, और जो जो चीज़ें हम ख़रीद रहे थे वो भी हम सैनिटाइज़ करते जा रहे थे हैंड टू हैंड ना, साथ में मतलब अपनी पूरी तसल्ली करते जा रहे थे। और यहाँ पे फिर से अगेन भाभी का ब्लड टेस्ट हो रहा है एक और, पहले उस वाले हाथ पे हुआ था, अभी दूसरे वाले पे। और पेन पता ही है आप लोगों को कि ब्लड टेस्ट के टाइम पे यार कितना होता है, दो दो उनके हो रहे हैं, अभी आगे भी बड़ा होने वाला है कुछ, फिर भी वो डर नहीं रही थी यार, सच में बहुत हिम्मत दिखा रही थी। हम मतलब परेशान नहीं थे ये कह सकते हो आप, मतलब उनको देख के ना इतनी हिम्मत दिखाई है। बाद में भी जब वो आई हैं, रूम में शिफ्ट हुई हैं, बिल्कुल ठीक ठाक, बिल्कुल मतलब नहीं कर रही थी, परेशान नहीं कर रही थी। ना होता है ना, पहला बेबी होता है तो माँ को भी कुछ नहीं पता होता, वो बहुत डरी हुई होती है, परेशान होती है। तो यहाँ पर ना भाभी को मम्मी छोड़ कर आ रही हैं ऑपरेशन थिएटर के अंदर तक मम्मी छोड़ के आई थी। और यहाँ पर बस हम लोग वेट कर रहे हैं, उसके बाद बातें कर रहे हैं क्या होगा क्या नहीं होगा, बस मन में बहुत ज़्यादा डर है। होता है यार एक मतलब अपने घर के सदस्य को हम अकेले ऐसे छोड़ देते हैं चार पांच लोगों के बीच में, फिर भी यार बहुत डर लगता है। हमारा मतलब ये टाइम निकल चुका है, जैसे मेरे बेबी हो चुका है, मम्मी वगैरह के भी हो चुका है, लेकिन फिर भी यार डर होता ही है। भाभी भी तो हमारी है ना, मतलब हमारे घर का सदस्य है, और मम्मी नहीं है उनकी ना तो बड़ी मम्मी को मेरी बहुत ज़्यादा फील होता है। बड़ी मम्मी साथ साथ रहती हैं। देखो वो बीमार भी हैं लेकिन साथ साथ है, मम्मी भी साथ साथ है। मम्मी प्यार भी कर रही थी ना जब वो अंदर जा रही थी तो प्यार भी कर रही थी। और मैं यहाँ पर ना बेबी के कपड़े निकाल रही हूँ क्योंकि ज़रूरत पड़ेगी अभी थोड़ी देर में, कुछ ही देर में ज़रूरत पड़ेगी तो मैं बेबी के कपड़े निकाल रही हूँ, टॉवल निकाल रही हूँ और बेबी को लपेटने के लिए कपड़ा वगैरह निकाल रही हूँ। कॉटन का कपड़ा यूज़ करने के लिए बोला था डॉक्टर ने जब लपेटने के लिए, क्योंकि अभी गर्मी है और बिल्कुल कंबल वगैरह में नहीं करना है तो मैं बस वही सामान निकाल के अपनी पूरी तैयारी करके रख रही थी। तो ऊपर ऊपर रख दिया मैंने बैग में और अभी जो है भाभी के पापा भी आएँगे देखना। नानू को भी बड़ी एक्साइटमेंट सी हो रही थी। तो भाभी के जो है पापा भी आ गए थे और मैं यहाँ पर बड़ी मम्मी से बात कर रही थी और मम्मी से बात कर रही थी। ये भाभी के पापा हैं, अभी अच्छे से आपको दिख नहीं रहे होंगे और इस टाइम तो मास्क में तो कोई भी पहचान में नहीं आ रहा होगा। इतनी ज़्यादा खुशी हो रही थी ना कि बेबी हो रहा है, अभी बेबी होने वाला है। हो भी गया था गोद में लेके घूम भी रहे थे हम लोग, वो जो हँसी दिख रही थी ना वो खुशी दिख नहीं रही थी। तो यहाँ पर मैं बाहर घूम घूम के वेट कर रही थी, सब लोग अंदर बैठे हुए थे क्योंकि सब लोग मतलब दो तीन लोग अंदर आ गए थे तो मैं बाहर आ गई थी, थोड़ा दूर दूर ना हो गई थी। तो बस वेट कर रही हूँ ऑपरेशन थिएटर के बाहर घूम घूम के। डर भी लग रहा है बहुत ज़्यादा, इस टाइम तो बहुत डर लग रहा था जिस टाइम मैं घूम रही थी। और ये देखो वो सामने से भैया आ रहे हैं ना, वो मुझे बताने ही आ रहे थे कि क्या हो रहा है, लेकिन वो मुड़ गए थे। फिर मैंने अंदर जाके पता करने की कोशिश करी। तो अभी इस टाइम पे बेबी हो चुका है। ये लेबर रूम है ना, मैंने बताया था ना बच्चे को यहाँ पर वॉश करते हैं, तो बस वो वही सब कर रहे थे। बच्चे की बहुत प्यारी सी रोने की, तेज़ तेज़ रोने की आवाज़ें आ रही थी और मैं बहुत ज़्यादा मतलब वो एक्साइटेड हो रही थी कि कब मैं लूँगी, कब मैं लूँगी। तो पता चल गया था मुझे कि क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है। सबको मैंने बाहर बता दिया था, सब लोग बस बैठ के वेट ही कर रहे हैं बेबी का। और अभी मैं दिखाती हूँ आप लोगों को अपना बेबी। फेस मैं नहीं दिखाऊंगी अभी बिल्कुल भी, जब तक हवन नहीं हो जाता बिल्कुल भी नहीं दिखाऊंगी। अभी तो बेबी का फेस पहले बेबी के पापा देखेंगे। तो यहाँ पर बेबी हो चुका है देखो।
क्या हुआ? हाँ बहुत आ रही है, नल आ रहे हैं ना, नल आ रहे हैं। मुबारक अंकल जी।
सो फ्रेंड्स हमारा इंतज़ार ख़त्म हुआ और ये देखो हमारा बच्चा आ चुका है हमारी गोदी में, नहा के सुंदर सुंदर छोटे छोटे प्यारे प्यारे से अपने पहले कपड़े पहन के गोदी में। इसको मैं रूम में लेके जा रही हूँ मम्मी के पास, बड़ी मम्मी के पास। और सबसे पहले मैंने लिया है, यानी कि छोटी बुआ ने गोदी लिया सबसे पहले इसको। और सबसे पहले जो है देखा भी मैंने इसको और सबसे पहले जो है न्यूज़ भी मुझको मिली। मैंने सबको बताई कि देखो ये हुआ है, ये हुआ है और साथ ही साथ बेबी के जो पापा थे उनको भी फ़ोन करके सबसे पहले मैंने न्यूज़ दी कि आप पापा बन गए हो। भाई बहुत ज़्यादा भावुक हो गए थे और अभी जब मैं रूम में आई तो मैंने बोला कि पंखा ऑफ़ कर दे मन्नी, क्योंकि भाई बच्चे को ठंड लग सकती है, अभी डॉक्टर आएगी देखने के लिए, फिर जो है अगर वो बोलेगी तो ऑन कर देंगे हम लोग। बाकी फ़ैन हमने ऑफ़ कर दिया था, बड़ी मम्मी ने लिया गोदी, फिर मम्मी ने लिया, फिर शैंकी ने लिया। मन्नी थोड़ा सा डरता है, वो छोटे बच्चों को गोदी नहीं ले पाता, इतने छोटे बच्चों को ना उसको डर लगता है कि कहीं मैं गिरा ना दूँ। तो बस यहाँ पर बारी बारी से सब लोग खुशी खुशी से ले रहे थे गोदी में, इतना मज़ा आ रहा था, इतने एक्साइटेड थे हम लोग। अभी कोविड सिचुएशन थी तो हम लोग इतने एक्साइटेड थे, अगर वो नहीं होती ना सिचुएशन तो हम लोग और पागल हो जाते, भीड़ लग जाती हॉस्पिटल में। और मेरे पापा होते तो यार बहुत ही ज़्यादा खुश होते, बहुत ही ज़्यादा खुश होते। यहाँ पर बड़े पापा देखो दादू बन गए हैं और देख रहे हैं अपने बच्चे को, बहुत खुश थे, emotional थे, भावुक हो गए थे। और सन्नी भाई से भी जो है ना बात करवाई मम्मी की, बड़ी मम्मी की, और सन्नी भाई ने भी वीडियो कॉल पे देखा अपने बच्चे को तो बहुत ज़्यादा ना रोने लग गए थे, रोना स्टार्ट कर दिया था। और उनको देख के जो है मन्नी ने भी रोना स्टार्ट कर दिया था। आगे की वीडियोस देखो आप लोग, मैं भी थोड़ा सा emotional हो रही हूँ देखते देखते। अभी फिर से ना वो सब चीज़ें रिपोर्ट रिपीट हो रही है, तो वो हो रहा है। ये देखो सन्नी भाई जो है रोते रोते ना उधर मुँह कर लेते हैं। ये देखो यार, देखो पहली बार पापा बने हैं और बस अपने बेबी को साथ में मतलब पहली बार ना गोदी ले पाए ना देख पाए हैं, और भाभी के मतलब साथ भी नहीं थे। होता है यार, इस सिचुएशन ने ना सबको मजबूर कर दिया है, क्या करें। तो मन्नी यहाँ पर बात कर रहा था सन्नी भाई से और वो खुद भी रोने लगा। मैं उसे डांट भी रही थी, क्यों रो रहा है तू, ये तो अच्छी बात है, खुशियाँ घर में आई हैं, हमारे यहाँ खुशियाँ बहुत मुश्किल से आती हैं और हमारा घर का एक सदस्य कम हुआ था, फिर से एक सदस्य ऐड हो गया। Thank you so much, आप लोगों ने इतनी सारी ब्लेसिंग दी हमारे बेबी को और खूब सारा प्यार भी दिया। और भाभी के लिए भी दुआ कीजिए, वो भी जल्दी से रिकवर कर लें। बड़ा ऑपरेशन से बेबी हुआ है, सब कुछ मतलब ठीक ठाक हो जाए। बेबी हमारा ठीक है, भाभी भी ठीक है, हेल्दी है बेबी। और यहाँ पर ये देखो चाचू रो रहे हैं बेबी के। ये मोमेंट्स है जो कैद हो गए हैं, जो कि हम बाद में देखेंगे ना तो खुश होंगे। बेबी भी देखेगा तो भी खुश होगा कि आ, मेरे होने पर ऐसा हुआ था, वैसा हुआ था, है ना। वो भी मतलब खुश होंगे बच्चे हमारे बड़े होके जब देखेंगे तो। चलो रखती हूँ मैं वीडियो को यहीं पर एंड करती हूँ। और होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फैमिली फ्रेंड के संग ज़्यादा से ज़्यादा। ठीक है, बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए, फैमिली का ध्यान रखिए और सिचुएशन को जो है हैंडल करिए और रूल्स के हिसाब से बाहर मत निकलिए, घर में रहिए, सुरक्षित रहिए। आज हम लोग बहुत टाइम बाद बाहर निकले थे और बहुत खुशी खुशी घर पे वापस लौटे क्योंकि खुशखबरी थी बहुत बड़ी हमारे लिए।